जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अक्टूबर माह 2022 के तीसरे सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 15 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, कौन कौन से ग्रह राशि बदलेंगे, कौन सा ग्रह आपके लिए सबसे अधिक पावरफुल होगा, क्या लाभ मिलेंगे, क्या शुभ तिथि, क्या पर्व होंगे। कई तरह के परिवर्तन इस सप्ताह में होंगे जो आपके जीवन पर कई तरह से असर डालेंगे। तो सब कुछ जानेंगे विस्तार से, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। एक छोटा सा रिक्वेस्ट और है, हमारे दूसरे चैनल AapkiAstrologer को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दूसरे चैनल का लिंक मिल जाएगा और वहां आपके राशि से रिलेटेड सभी जानकारियां प्राप्त होती रहेंगी। तो हम बात कर रहे हैं 15 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक के साप्ताहिक तुला राशिफल के बारे में। इन सात दिनों में अगर हम ग्रहों की देखें कि कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, तो देखिए 16 अक्टूबर को मंगल का राशि परिवर्तन होगा। मंगल 16 अक्टूबर को वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। उससे अगले ही दिन 17 अक्टूबर को सूर्य का राशि परिवर्तन है, जो विशेष रूप से तुला राशि के जातकों के लिए अहम है, क्योंकि सूर्य 17 अक्टूबर को आप ही की लगन में प्रवेश करेंगे, तुला राशि में गोचर करेंगे। वहां केतु पहले से विराजमान है, केतु के साथ सूर्य की युति होगी। उसके बाद 18 अक्टूबर को आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव, उनका भी राशि परिवर्तन तुला राशि में ही होगा। इस तरह से तीन ग्रह इस आपकी लगन में तीन ग्रहों की युति हो जाएगी, शुक्र, सूर्य और केतु, तीनों ग्रह यहाँ विराजमान होंगे। साथ में इस सप्ताह में एकादशी तिथि होगी और अहोई अष्टमी का व्रत होगा। कई तरह के और योग भी बनेंगे, उनका भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं चंद्रमा की स्थिति की बात करूं तो चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करते हुए 21 अक्टूबर तक यहाँ सिंह राशि तक जाएंगे। मिथुन, कर्क और सिंह, इन तीन भावों में सक्रिय रहेंगे और इसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है इसमें परिवर्तन भी देखने को मिलेंगे। योगों का निर्माण भी कई तरह से अच्छा होगा। गजकेसरी योग बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा, अमृत सिद्धि योग भी बनेगा, द्विपुष्कर योग भी बनेगा और इन योगों में ये समय काफी महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं कि किस तरह के प्रभाव, किस तरह के परिवर्तन इन ग्रहों का आपके जीवन पर होने वाला है। तो शुरुआत में ही जो चंद्रमा की स्थिति है, वो आपके नवम भाव में होगी। मिथुन राशि में चंद्रमा होंगे, जो कि भाग्य का भाव होता है, और शुरू से ही आपके लिए स्थितियां बहुत अच्छी होंगी, क्योंकि यहाँ चंद्रमा पीड़ित नहीं है। और चंद्रमा क्या है, मन के कारक ग्रह हैं। तो आपकी जो मानसिक स्थिति है वो काफी अच्छी होगी, आपकी निर्णय लेने की क्षमता अच्छी होगी, आप उचित समय पर उचित निर्णय ले पाएंगे, जिससे आपके कामकाज को सराहना मिलेगी। उसके बाद चंद्रमा का जो गोचर है वो आपके दसम भाव यानी कि कर्म भाव में हो जाएगा, जो आपके ऊपर काम का प्रेशर बढ़ा सकता है, जिम्मेदारियां ज्यादा दे सकता है। लेकिन स्वास्थ्य आपका बेहतर होगा और अपने स्वास्थ्य को बेहतर करने के लिए आप मेहनत भी करेंगे। इस समय आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो बहुत मजबूत होगी। एक लंबे अरसे के बाद ये सप्ताह आर्थिक रूप से आपको बहुत मजबूती देने वाला है। आपकी राशि के स्वामी आपकी लगन में विराजमान होंगे, तो ये आपके लिए धन संबंधी कार्यों को पूर्ण कराने का कार्य करेंगे। अब सप्ताह की शुरुआत में ही मंगल का गोचर भी हो जाएगा और मंगल नवम भाव में आएंगे। मंगल का नवम भाव में गोचर, भाग्य भाव में गोचर आपके हर एक खर्चे पर नियंत्रण रखेगा। आप इस दौरान फिजूल खर्ची से बचेंगे, खर्चे आपके नियंत्रित होंगे, जिससे धन को संचित करने में कामयाबी हासिल होगी। तुला राशि के लोगों के लिए मंगल का गोचर बहुत उत्तम है और इसके लिए सारा श्रेय केवल खुद को ही आप ना दें, बल्कि अपने करीबियों को, घर वालों को, अपने साथी को भी कुछ श्रेय जरूर दें। आपके ऊपर सबका साथ होगा, आपका, आपके लिए सबका सपोर्ट होगा। इस सप्ताह जीवन में कुछ ऐसी निजी स्थितियां भी उत्पन्न हो सकती हैं जहां आपको ये महसूस होगा कि आपके जो अपने हैं वो आपके लिए कितने महत्वपूर्ण हैं, कितने इंपॉर्टेंट हैं वो। कुछ छोटी छोटी चीजें हैं जिनका ध्यान रखें, क्योंकि मंगल थोड़ा क्रोध भी बढ़ा सकते हैं, अहम भी लेकर आ सकते हैं आपके मन में। तो जब आप कुछ भी अपने घर वालों से, दोस्तों के साथ बात करते हैं, बोलते हैं, तो विशेष रूप से सावधानी रखें, क्योंकि कई बार ना चाहते हुए भी आप उन्हें आहत कर देते हैं। कुछ ऐसी बातें आपके मुख से निकल जाती हैं जो उनको आहत कर देती हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें। और ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हमेशा हो, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। सूर्य का गोचर भी आप ही के लगन में होगा। ये सूर्य की नीच राशि है। आपकी हर रणनीति इस दौरान सूर्य के प्रथम भाव में होने से थोड़ी बेकार होती हुई दिखाई दे सकती है, लेकिन आपको खुद को प्रोत्साहित रखना है और अपने आप को एनर्जेटिक भी रखना है, क्योंकि कहीं ना कहीं जैसे ही यहाँ शुक्र प्रवेश करेंगे तो शुक्र का प्रभाव ज्यादा होगा और वो आपके जीवन में कई तरह के पॉजिटिव रिजल्ट भी लेकर आएंगे। जो इस राशि के स्टूडेंट्स हैं जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और सफलता पाना चाहते हैं, तो उन्हें इस दौरान भरपूर साहस और आत्मविश्वास के बल पर अपने जो कामकाज है उसमें लग जाना चाहिए। आपको सफलता मिलने के पूरे चांसेस बने हुए हैं। इस दौरान आप अपने गुरुजनों को, अपने शिक्षकों को खुश करने का पूर्ण प्रयास करेंगे। आपके संबंध भी बेहतर रहेंगे। अगर प्रेम जीवन और पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो स्थितियां जो हैं वो बेटर होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब चंद्रमा का गोचर ग्यारहवें भाव तक चंद्रमा यहाँ आएंगे, यानी सिंह राशि तक चंद्रमा रहेंगे। ग्यारहवां भाव भी लाभ का भाव है और लाभ के भाव में भी चंद्रमा आपके लिए उत्तम रिजल्ट देंगे। लेकिन जो तीन ग्रह आपकी लगन में विराजमान है, यहाँ आपकी राशि के स्वामी सबसे अधिक पावरफुल स्थिति में है, साथ में केतु भी है। केतु आपके लिए धर्म की तरफ आपका रुझान बढ़ाएंगे। केतु जो है वो धार्मिक तौर पर बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। धर्म कर्म में मन लगता है, आप काफी शांति का अनुभव कर पाते हैं, साथ में थोड़ी दुविधा भी देते हैं, कामों में थोड़ी दुविधा देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये चीजें आपके लिए बहुत पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आने वाली होंगी। ये जो सप्ताह है, इस सप्ताह में आप एक मैच्योर इंसान के रूप में आगे बढ़ने वाले हैं और आपका जो पारिवारिक जीवन है वो भी उत्तम रिजल्ट देता हुआ दिखाई देगा। वहां भी स्थितियां जो हैं वो अच्छी रहने वाली हैं। कुछ नई गतिविधियों से जुड़ने का मौका मिलेगा। जो सप्ताह का अंतिम भाग है वहां आपके लिए जो 21 अक्टूबर का दिन है, ये एकादशी का दिन है, भगवान विष्णु का ये दिन है। जिस दिन आप भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की आराधना भी करें, साथ में उनके मंत्र का जप आप जरूर करें जो आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। और माँ लक्ष्मी की आराधना करना आपके लिए विशेष रूप से लाभदायक रहेगा, क्योंकि शुक्र आपकी लगन में है और शुक्र माँ लक्ष्मी के उपासक हैं, तो कहीं ना कहीं शुक्र भी मजबूत होंगे और उनका सपोर्ट भी आपके ऊपर रहेगा। बस आपको आशावादी बने रखना है और साथ में आत्मविश्वास भी रखना है। अपनी ऊर्जा और अपना धन दोनों का इस्तेमाल अच्छे तरीके से करना है, तो आप हर तरह की स्थिति से बाहर भी निकलेंगे और अपने कामकाज में आपको लाभ भी होंगे, फायदेमंद भी स्थितियां आपको बनती हुई दिखाई देंगी। दाम्पत्य जीवन आपका ठीक है और प्रेम जीवन भी आपका अच्छा बना हुआ है। अब उपाय की बात करते हैं। उपाय आप क्या कर सकते हैं, तो शुक्रवार के दिन सफेद चीज का दान करें, जैसे चीनी हो गई, दूध हो गई, मिठाई हो गई, बताशे हो गए, इनका दान आप गरीबों में करेंगे तो अच्छा रहेगा। और शुक्र मजबूत होंगे जो कि लगन में है, तो सूर्य जो कि नीच अवस्था में है उनका प्रभाव काफी कम हो जाएगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।